Question number 11, a loop carrying current I lies in XY plane as shown in the figure. The unit vector k cap is coming out of the plane of the paper. The magnetic moment of the current loop. तो देखो मैग्नेटिक मोमेंट करंट लूप का अगर हमें किसी भी लूप का लिखना है तो डायरेक्शन उसका हम लोग राइट हैंड थंब रूल से निकालते हैं और मैग्नीट्यूड सीधे सीधे आई इंटू एरिया के इक्वल होता है। तो देखो करंट की वैल्यू तो आई है, अब अगर हम इसका एरिया लिखेंगे तो ध्यान से देखो, एक तो इसमें स्क्वायर बन रहा है, हम्म, तो इस स्क्वायर का एरिया हो जाएगा ए स्क्वायर, और ध्यान से देखो तो दो सेमी सर्कल बनाएंगे तो एक सर्कल बनेगा, तो इसका मतलब दो सर्कल हैं इसमें और एक स्क्वायर है, तो स्क्वायर का एरिया हो गया ए स्क्वायर और दो सर्कल का एरिया हो गया, अ, टू पाई आर स्क्वायर, लेकिन आर की जगह ए बाई टू है, ध्यान से देखना। और क्योंकि करंट का डायरेक्शन आप देखो कैसा है, करंट का डायरेक्शन जो है इसमें एंटी क्लॉकवाइज है, तो अगर एंटी क्लॉकवाइज करंट का डायरेक्शन है तो इसका जो म्यू वेक्टर होगा वो आउटसाइड होगा, आउटसाइड का मतलब है के कैप के डायरेक्शन में, ठीक है, तो ये के कैप बन जाएगा। तो ये देख लो कितना आएगा, तो ए स्क्वायर आई अगर बाहर निकाल लें तो ये आएगा one plus pi by two times K cap. Simple question है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा।